विश्वनाथ मम नाथ पुरारी, त्रिभुवन महिमा विदित तुम्हारी। इस बार का जो सावन का महीना है बहुत ही ज्यादा खास होने वाला है। सावन के महीने में 72 साल के बाद ऐसा राजयोग लग रहा है। ये राजयोग 72 साल पहले लगा था जो अब लग रहा है। इस समय आपको खासकर शिव जी की उपासना करनी चाहिए। वैसे शिव जी को प्रसन्न कैसे करें और ये जो राजयोग है वो कौन-कौन सा राजयोग है जो सावन के पहले दिन लग रहा है, हम उस पे चर्चा करेंगे। साथ ही साथ सावन का ये जो 72 साल के बाद योग लग रहा है वो कौन सा योग है, इस पे भी चर्चा करूंगा। तो लास्ट तक आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा। जय श्री महाकाल। मैं Rahul Tiwari आप सभी का आपका अपने इस चैनल में हृदय से स्वागत करता हूं। दोस्त, सावन का महीना 12 महीने में से सबसे पवित्र महीना शिव जी का ये माना जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार पांचवा महीना जो है ये सावन का महीना होता है। अंग्रेजी में चले जाएं तो ये जुलाई अगस्त में पड़ता है। इस समय स्कंद पुराण के अनुसार देखा जाए तो विष्णु जी इस समय निद्रा की अवस्था में रहते हैं और धरती की जो पूरे विश्व की जो बागडोर है, जो पूरे ब्रह्मांड की बागडोर है, वो शिव जी के हाथ में रहता है। शिव जी इस महीने में सभी भक्तों के ऊपर अपनी अनुपम दृष्टि रखते हैं, बिल्कुल प्रेम स्नेह लुटाते रहते हैं। वैसे हमारे जो शिव जी हैं ये भोला हैं, शंकर हैं, ये किसी के धतूरे भांग पे भी फिदा हो जाते हैं, किसी के माला फूल पे भी प्रसन्न हो जाते हैं, कोई अपने आप को भी चढ़ा देता है तो भी ये प्रसन्न हो जाते हैं। आपके पास जो है वो ले जाके शिव जी को समर्पित कर दीजिए। शिव जी सब कुछ आपका जो आप देंगे सब कुछ ले लेंगे और उसके बदले आपको जो चाहिए वो सब कुछ दे देंगे। शिव जी को प्रसन्न करने के लिए शिव जी, आ, ये जो सावन का महीना आ रहा है इसमें आप जरूर व्रत करिएगा। 72 साल के बाद ऐसा राजयोग लग रहा है कि सोमवार के दिन ही सावन की शुरुआत हो रही है और सोमवार के दिन ही आ, सावन का अंत हो रहा है। 22 जुलाई को सोमवार पड़ता है और 19 अगस्त को भी सोमवार पड़ रहा है। तो 22 जुलाई से लेके 19 अगस्त तक 22 को सावन शुरुआत हो रहा है और 19 अगस्त को सावन अंत हो रहा है। तो 22 जुलाई को भी सोमवार का दिन है और 19 अगस्त को भी सावन का सोमवार है। तो इसलिए ये जो योग है ना, ये 72 साल के बाद बना हुआ है। सावन के प्रथम दिन प्रीति योग, सर्व सिद्धि योग और आयुष्मान योग, ये तीनों योग बन रहे हैं।
ये तीनों योग का मतलब होता है कि आप जो भी वस्तु चाहते हो जो आपको सुखमय बनाए, सर्वासिद्ध योग बनेगा। आप इसमें जो चाहोगे, जो सुख की कामना करोगे, यदि शिव जी का पूजा पाठ करते हैं, अर्चना करते हैं, व्रत का पारण करते हैं, तो निश्चित रूप से आपके जीवन में वो सुख सुविधा जरूर मिलेगा। लेकिन पूजा की विधि जो है मैं वो भी बता दूंगा। और इसमें क्या है, आयुष्मान योग है। यदि आपके अंदर कोई ऐसी बीमारी है जिसे आप लेके बहुत परेशान हैं, तो आप इस सोमवार को जरूर उपाय करिएगा, प्रथम सोमवार को। साथ ही साथ यदि आपको किसी से प्रेम हो गया है और आपके प्रेम में कोई तकलीफ आ रही है, आपके प्रेम प्रसंग में कोई किसी भी तरीके का कोई विघ्न आ रहा है, तो भी आप इस दिन सोमवार के मतलब सावन के पहले दिन ही सोमवार के दिन आपको ये उपाय जरूर कर लेना चाहिए। उपाय में क्या करें? उपाय में मैं आपको बता दूं, सावन के पहले सोमवार के दिन आपको आंकड़े का फूल, धतूरा, ये जरूर शिव जी को चढ़ाना है। साथ ही साथ आपको मधु का लेप करना है यदि आपकी बीमारी ज़्यादा बढ़ गई है तो। और साथ ही साथ यदि आप चाहते हैं कि सर्वार्थ सिद्धि योग मिले आपको, तो आंकड़े का फूल और मदार का फूल जो होता है, ये धतूरे का फूल के साथ साथ में आपको बेल पत्र पे राम राम सफेद चंदन से लिख के ये शिवलिंग पे आपको प्रथम सोमवार के दिन समर्पित करना है। यदि आप प्रथम सोमवार के दिन इस तरीके से आप पूजा पाठ करते हैं और शिव जी पे ये लेप करते हैं, शिव जी पे ये चढ़ावा करते हैं, तो आपकी जितनी भी अभिलाषा है सब शिव जी पूरा करेंगे। यदि आपको और भी कुछ जानना है शिव जी के विषय में, सावन के सोमवार के विषय में, तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही साथ ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय श्री महाकाल। आपका दिन शुभ हो, मंगल हो, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।